आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताजी खबर के एटी के न्यूस चैनल पर हर नए खबर के अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब अभी कर लीजिए एनमडीसी के शेयर में पैसा लगाएं या नहीं? क्या है ब्रोकरिज की राय और रेटिंग? मोतीलाल ओसवाल का कहना है कि मजबूत मांग, क्षमता वृद्ध और लौह अयस्क की कीमतों में सुभार को देखते हुए एनमडीसी आगे के विकास अवसरों का लाब उठाने के लिए अच्छी स्थिती में है एनमडीसी को पहले नेशनल मिनरल डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन के नाम से जाना जाता था ये भारत में लौह अयस्क की सबसे बड़ी प्रोड्यूसर है कम्पनी का अप्रैल नवंबर का उत्पादन सालाना आधार पर सत्तरासर परसंट की बढ़त के साथ सत्तारीसर पॉइंट थीराई में टाट था अभी बैंक को लेकर आई बड़ी खबर इस बैंक का लाइसेंस हुआ रद आपका भी खाता है तो देखें अभी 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 की तरफ से दिया गया बड़ी खबर अभी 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 प्रेस कॉन्फरेंस में अभी अभी के तरफ से बताया गया है कि एक और bank का license को रद किया गया है जो कि RBI के guideline को पालन नहीं कर रहा था इसलिए इस bank का भी मान्यता को रद किया गया है तो आप सभी को भी जानना बेहद जरूरी है क्योंकि अगर आपके भी कभी इस bank में खाता है तो आप सभी के लिए ये काफी महत्वपूर्ण खबर हो सकता है तो लिए हम लोग देखते हैं तो वो कौन सा बैंक है जिसके RBI के तरफ गाइडलाइन्स पालन ना होने के कारण लाइसेंस को रद दिया गया है किसानों को मिलेंगे RS 22000 का लाब केवल इन लोगों को लिस्ट में नाम देखें केंद्र सरकार के द्वारा PM सम्मन निधी योजना की तरह से किसानों को RS2000 हर किस्त के रूप में दिया जाता है आपको बता दे कि सरकार के द्वारा साल भर में RS6000 देने के लिए इस योजना का शुरुआत किया गया था लेकिन अभी अभी एक बड़ी घोशना किया गया है कि अब लोगों को दुगना कर दिया गया है अब साल भर में 6000 के बदले RS12000 अब मिलेंगे तो कैसे इसका लाब लेना होगा कि लोग को या लाब मिलेगा कौन सा राज्य में नियम लागू हुआ है पूरी जानकारी आपको बताने वाले हैं तो ध्यान से पूरा जरूर पढ़ें और इसका लाब जरूर उठाएं मध्यपरदेश में किसानों को पहले से मिलते हैं 10,000 रुपए पी-म किसान योजना से जुड़े मध्यपरदेश के किसानों को पहले से ही यहां की सरकार की ओर से 10,000 रुपए दिये जाते रहे हैं ये 10,000 रुपए यहां के किसानों को दो योजनाओं जिसमें पी-एम किसान सम्मान निधी योजना के तहट 6,000 और मुख्यमंत्री प्रिशक कल्यान योजना चीफ मिनिस्टर फार्मर वेलफेर स्कीम के माध्यम से 4,000 रुपए हर साल दिये जाते हैं। इस प्रकार केंद्र और राज्य की इन दो योजनाओं के माध्यम से यहां के किसानों को 10,000 रुपए की आर्थिक सहायता प्रतिवर्ष सरकार की ओर से दी जाती है। इस प्रकार की किफायती गेंद्बाजी के बाद सलामी बल्लेबाज रीजा हेंड्रिक्स की आक्रामक बल्लेबाजी के दम पर दक्षन अफ्रीका ने बारिश से प्रभावित दूसरे T20 में भारत को 5 विकेट से हरा कर 3 मैच की श्रुंखला में 1-0 की बढ़त बनाई। तीन मैच की T20 सीरीज का पहला मैच बारिश की भेंट चड़ने के बाद मंगलवार रात दूसरे मैच में भी बारिश ने खलल डाला। भारतिय पारी के आखिरी ओवर में बारिश के कारण खेल में रुकावट आई। उस समय टीम का स्कोर 19.3 ओवर में 7 विकेट पर 180 रन था। दक्षन अफरीका को डखवर्थ लुईस पदती जीत के लिए 15 होवर में 122 रन का लक्षे मिला था। लेकिन उसने 7 गेंद शेश रहते 5 विकेट घमवा कर मैच जीत लिया। बारिश के कारण मैदान गीला होने के बाद गेंद बाजों के लिए परिस्थितियां काफी चुनौती पूर्ण हो गई थी जिसका दक्षन अफरीका के बल्ले बाजों ने पूरा फाइदा उठाया। बेकार गया रिंकू का पहला अर्ध शतक भारत के लिए रिंकू सिंग ने अपना पहला अर्ध शतक जड़ा। उन्होंने 29 गेंद में नाबाद 68 पारी में 9 चौके और 2 चक्के लगाने के अलावा कप्तान सूर्य कुमार यादव चकपन के साथ दूसरे विकेट के लिए 48 गेंद में 70 रन की साज़ेदारी कर बड़े स्कोर की नीव रखी। सूर्य कुमार ने 35 गेंद की पारी में 5 चौके और 3 चक्के लगाए। उन्होंने तिलक वर्मा इंटीस के साथ तीसरे विकेट के लिए 24 गेंद में 49 रन की साज़ेदारी की मैच में भारत की वापसी दक्षिन अफ्रीका के लिए गेराल्ड कोईजी ने 3.3 ओवर में 32 रन पर 3 विकेट लिए मैन ओफ द मैच शमसी ने हालांकि सबसे ज्यादा प्रभावित किया उन्होंने बड़े स्कोर वाले मैच में भारतिये बल्लेबाजों को रोके रखा नेपाल करंसी क्या आप जानते हैं नेपाल में भारतिये आर्स 500 नोट की कीमत क्या है जान लीजिए इस समय नेपाल में भारतिये मुद्रा पर संकट मंडरा रहा है साल 1916 में भारतिये मुद्रा के आर्सी इर हंजोट नोट की कीमत 160 नेपाली रुपए तै की गई थी जो नेपाल में आज कहीं पर 150 है तो कहीं पर 145 है हालांकि नेपाल सरकार द्वारा भी ऐसा कोई बयान जारी नहीं किया गया है जिसमें भारतिये आर्सी खेंशोट की कीमत में कोई फेर बदल दिया गया हो लेकिन फिर भी नेपाल की दुकानदारों द्वारा भारतिय RS100 की कीमत 10 से RS50 कम लगाई जा रही है दोस्तों आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताजी खबर 80 के न्यूज चैनल पर आप हर नए खबर की अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को प्यार और सपोर्ट करने के लिए आपको दिल से धन्यवाद